लॉग इन करा Mumbai Tak डॉट इन वर.
काफ़ी अच्छा लग रहा है कि मुझे ये सौभाग्य प्राप्त हुआ कि मैं रैंक वन बन पाया। एंड प्रिपरेशन 2018 से मैंने शुरुआत की और प्रिपरेशन में काफ़ी उतार चढ़ाव देखना पड़ा। बट uh, मैं काफ़ी अपने आप को फॉर्चुनेट मानता हूँ कि मुझे फैमिली से काफ़ी सपोर्ट मिला और काफ़ी अच्छे दोस्तों दोस्त मिले जो मुझे कंटिन्यूस मोटिवेट करते रहे।
कोरोनाच्या काळामध्ये यूपीएससीची परीक्षा जी दोन हजार वीसमध्ये झाली त्या परीक्षेमध्ये देशामध्ये जो पहिला क्रमांकावरती विद्यार्थी आलेला आहे तो आपल्यासोबत आहे, शुभम कुमार आपल्यासोबत आहे. त्याच्याशी बातचीत करूया की त्यांनी ही परीक्षा कशी दिली, तयारी कशी केली, त्यालाच विचारूया. शुभम,
काफ़ी अच्छा लग रहा है कि मुझे ये सौभाग्य प्राप्त हुआ कि मैं रैंक वन बन पाया। एंड प्रिपरेशन 2018 से मैंने शुरुआत की और प्रिपरेशन में काफ़ी उतार चढ़ाव देखना पड़ा। बट uh, मैं काफ़ी अपने आप को फॉर्चुनेट मानता हूँ कि मुझे फैमिली से काफ़ी सपोर्ट मिला और काफ़ी अच्छे दोस्तों दोस्त मिले जो मुझे कंटिन्यूस मोटिवेट करते रहे।
यूपीएससी की पढ़ाई और जितने छात्र इसमें अपीयर होते हैं और फिर ये पिछले दो साल का कोरोना काल, इस समय में कितना टफ था?
कोरोना में डेफिनेटली मुश्किलें आई। मैं दिल्ली में था तो उस समय दो तीन दोस्त थे, हम लोग साथ में तैयारी कर रहे थे। सो खाने से लेकर के सारी चीज़ों में दिक्कतें आई, लेकिन एक मोटिवेशन था कि तैयारी करना है एंड एंड अच्छे से पढ़ना है। तो एंड जैसा मैंने कहा कि अच्छे घर से काफ़ी सपोर्ट मिला। सो वो मोटिवेशन और जो सपोर्ट मिला वो मुझे ये मोटिवेट किया कि मैं इस डिफ़िकल्ट टाइम्स में भी अच्छे से तैयारी कर पाऊँ।
आप पुणे के नहीं हो, पुणे में ट्रेनिंग कर रहे हो, उसके बारे में बताइए.
पुणे में आ, मेरी parent academy N I D F M and काफ़ी अच्छा लगा पुणे आके। एंड लास्ट दो तीन महीने से मैं यहाँ पे हूँ। सो इवन वेदर काफ़ी अच्छा है, तैयारी करने के लिए भी अच्छा है और काफ़ी अच्छे दोस्त भी मिले। सो काफ़ी अच्छा सफ़र रहा पुणे में भी।
अच्छा शुभम, ये बताइए कि वैसे यूपीएससी में कितने छात्र अपीयर होते हैं, कितने स्टूडेंट्स अपीयर होते हैं और कितने स्टूडेंट्स में से आप टॉपर हो?
अराउंड दस लाख लोग प्री का फॉर्म हर साल भरते हैं और फिर छः से सात लाख लोग अपीयर होते हैं प्री में। फिर दस हज़ार लोग मेंस देते हैं, फिर तीन दो से तीन हज़ार लोग इंटरव्यू देते हैं।
और परिवार के बारे में बताइए, कैसे उन्होंने सपोर्ट किया है, घर में कौन-कौन है, क्या कुछ करते हैं?
आ, मेरा एक जॉइंट फैमिली है, मेरे पापा, चाचा, चाची, मम्मी, दीदी सारे लोग वहाँ रहते हैं। आ, पापा मेरे उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक में मैनेजर हैं, चाचा एक्यूप्रेशर डॉक्टर हैं एंड मम्मी चाची दोनों होम मेकर हैं। सो घर से कंटिन्यूस सपोर्ट रहा, हर दिन बात होती थी। एंड दीदी मेरी साइंटिफिक ऑफिसर हैं इंदौर में। सो उनका भी काफ़ी बड़ा योगदान रहा कि मैं मोटिवेटेड रहूँ और मुझे एक सपोर्ट मिले और कोई भी परेशानी है तो वो मुझ तक ना आए और जो भी परेशानी है वो दूर हो जाए। तो ये मेरे पापा मम्मी सबका सपोर्ट रहा। सो मेरे ख्याल से ये काफ़ी बड़ा रोल प्ले कर सकता है कि आपको मोटिवेट मोटिवेट रखने में और आप जब आपको पता हो कि फैमिली वाले इतने सपोर्टिव हैं तो एक अलग तरह का मोटिवेशन मिलता है।
अच्छा, ये बताइए कि ये दूसरी दफ़ा है जब आप यूपीएससी दे रहे हो, पहले बार भी क्लियर किया था, तो ये दूसरी बार जो आपने दिया है इसके पीछे की वजह?
हाँ जी। आ, पहली बार में दो हज़ार उन्नीस में मुझे इंडियन डिफेंस अकाउंट सर्विस मिला और मैं काफ़ी खुश भी था सर्विस से, खुश हूँ मैं सर्विस से। बट जो आईएएस है, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, उसमें काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिटी है एंड वहाँ पे मैं लोगों के लिए ग्राउंड पे काम कर सकता हूँ। सो एक मोटिवेशन था कि मुझे आईएएस बनना है और जहाँ पे मैं लोगों के लिए, अपने गांव के लिए, अपने एरिया के लिए मैं काम कर पाऊँ। So that was my biggest motivation.
तो पहली बार यूपीएससी देना और उसकी तैयारी करना, वो कितना आपको उसकी मदद हुई?
काफ़ी ज़्यादा मदद मिला। पुराना जो तैयारी मैंने किया था उससे काफ़ी मदद मिला, क्योंकि मैं इस बार वाले अटेम्प्ट में खुद से ज़्यादा तैयारी किया हूँ। सो जो भी पहले जो मैं पढ़ा वो एक एक बेस मेरा बन के निकला और उसके अलावा मैं न्यूज़पेपर्स और मैगजीन से अपने जो करंट अफेयर्स के चीज़ें हैं उनको मैं ऐड किया।
कोचिंग भी लेनी पड़ती है?
कोचिंग मैंने ली थी, मैंने पह, पहले साल मैंने दिल्ली से कोचिंग लिया था एंड फिर अलग अलग स्टेज पे मैंने टेस्ट सीरीज़ वगैरह, mock mocks and test series मैंने अटेम्प्ट।
तो ये 2020 में जो एग्ज़ाम दी उसके लिए भी कोचिंग लिया?
इसके लिए मैंने टेस्ट सीरीज़ लिखे, मैंने एज सच अलग से कोचिंग नहीं लिया था।
तो इस बार आपको कोचिंग लेने की आवश्यकता नहीं पड़ी। पढ़ाई कितनी करनी पड़ती है दिन में? 24 घंटे कितनी पढ़ाई करते हो?
आ, दिन में सात से आठ घंटे मैं पढ़ता था एंड प्री के बाद मैंने ज़्यादा पढ़ा, आठ से दस घंटे करके पढ़ा होऊंगा। सो ऐसा नहीं है कि चौबीस घंटे आपको पढ़ना पड़ता है।
तर इथे आपण ऐकलं शुभम जो पहिला आलेला आहे यू पी एस सीमध्ये, त्यांनी सांगितलं की काय कशी तयारी त्यांनी केलेली आहे. सोबतच आपल्याला मी सांगू इच्छितो की जवळपास सहा लाख विद्यार्थ्यांमध्ये शुभमनी पहिला क्रमांक पटकावलेला आहे. कॅमेरामॅन गोपाल हरणेसह पंकज खेळकर, पुणे, Mumbai Tak.
लॉग इन करा Mumbai Tak डॉट इनवर.